नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल संस्कृत सरस्वती पर। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी संस्कृत प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर download करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहाँ पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
उन्हीं शिक्षण उद्देश्यों को ध्यान में रख करके आगे हम पढ़ते हैं भाषा शिक्षण के उद्देश्य। अभी तो मैंने आपको क्या बोला भाई, संस्कृत भाषा शिक्षण उद्देश्य पढ़ रहे हैं ना, तो पहले तो हमने ये सीखा है कि शिक्षण के उद्देश्य क्या है और शिक्षण के उद्देश्य कैसे निर्धारित किए जाते हैं। बी एस ब्लूम ने किस प्रकार से तीन भागों में बांटकर 18 शिक्षण के उद्देश्य को बताया है। अब हम चर्चा करेंगे भाषा शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं, यानी कोई भी हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी किसी भी प्रकार की यदि आप भाषा पढ़ रहे हैं तो उस भाषा से आप कौन से शिक्षण के उद्देश्य निर्धारित करेंगे। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। मैं भाषा शिक्षण के उद्देश्य कहूं या संस्कृत भाषा या संस्कृत भाषा संबंधी शिक्षण उद्देश्य कहूं, बात एक ही है। किसी भी भाषा के उद्देश्य लगभग एक जैसे होते हैं। आप हिंदी पढ़ना चाहते हैं उसके उद्देश्य भी संस्कृत के समान ही होंगे। आप संस्कृत सीखना चाहते हैं या संस्कृत शिक्षण का कार्य हो रहा है, संस्कृत पढ़ा रहे हैं आप बच्चों को, तो उसके भी हिंदी अंग्रेजी के समान ही होंगे। तो भाषा शिक्षण का उद्देश्य कहो, चाहे संस्कृत भाषा शिक्षण का उद्देश्य कहो या हिंदी भाषा का शिक्षण का उद्देश्य कहो, ये सारी चीजें सबके लिए एक समान ही होती हैं। तो भाषा शिक्षण के या संस्कृत भाषा शिक्षण के उद्देश्य कैसे हो सकते हैं, इसी को मैं आगे लेता हूं कि किसी भी विषय के शिक्षण संबंधी, किसी भी विषय के शिक्षण संबंधी शिक्षण संबंधी पूर्व निर्धारित कुछ ऐसे लक्ष्य होते हैं, पूर्व निर्धारित जो पहले से क्या किए जाते हैं। अच्छा, शिक्षण क्या है? पूर्व नियोजित व्यवस्था है ना, तो लक्ष्य भी क्या होते हैं हमारे, उद्देश्य भी क्या होते हैं, पूर्व निर्धारित होते हैं। तो पूर्व निर्धारित कुछ उद्देश्य होते हैं जिनकी अधिकतम उपलब्धि के लिए हम चाहते हैं कि हमारा शिक्षण कार्य इस प्रकार से हो कि अंतिम में जाकर के जब हमारा शिक्षण कार्य पूरा हो तब वहाँ क्या हो, हमें अधिकतम उपलब्धि हो। तो अधिकतम उपलब्धि के लिए हम क्या करते हैं, हमारी शिक्षण की प्रक्रिया का एक प्रभावी, क्या करते हैं, शिक्षण की प्रक्रिया का एक प्रभावी संगठन बनाते हैं, है ना, इसका एक सफल क्रियान्वयन करते हैं। क्या करते हैं, संगठन बनाते हैं और क्रियान्वयन करते हैं ताकि हम अधिकतम उपलब्धि प्राप्त कर सकें। तो विषय के शिक्षण संबंधी कुछ पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए हम कई प्रकार की ऐसी गतिविधियों का, ऐसी क्रियान्वयन या कार्यविधियों का एक प्रभावी संगठन या एक प्रभावी कार्यक्रम नियोजित करते हैं जिनके द्वारा हम उद्देश्यों की प्राप्ति कर सकें। शिक्षण प्रक्रिया क्या है? पूर्व नियोजित प्रक्रिया होती है। पूर्व नियोजित है तो निश्चित रूप से हमारे उद्देश्य भी क्या होने चाहिए, पूर्व नियोजित होने चाहिए ना। तो ये पूर्व नियोजित प्रक्रिया है तो हमारे उद्देश्य भी क्या होते हैं, पूर्व नियोजित होते हैं। अब किसी भी भाषा शिक्षण के उद्देश्यों को या शिक्षण के उद्देश्यों को या संस्कृत भाषा शिक्षण के उद्देश्यों को आप दो प्रकार से समझ सकते हैं, है ना। ये जो शिक्षण के उद्देश्य आप पढ़ रहे हैं या भाषा शिक्षण की बात कर रहा हूँ तो मैं भाषा शिक्षण को ही ले लेता हूँ कि जो भाषा शिक्षण आप करवाते हैं कक्षा कक्ष में, उस भाषा शिक्षण के जो उद्देश्य हैं उनको आप दो प्रकार से समझ सकते हैं। कितने प्रकार से? दो प्रकार से। किसी भी भाषा को, चाहे हिंदी पढ़ रहे हो आप, संस्कृत पढ़ रहे हो या अंग्रेजी पढ़ रहे हो, किसी भी रूप में आप किसी भी भाषा को यदि आप पढ़ रहे हो, उसका शिक्षण कार्य यदि हो रहा हो तो संस्कृत पढ़ें, चाहे हिंदी पढ़ें, चाहे फिर आप अंग्रेजी भाषा का अध्ययन करें, कक्षा कक्ष में किसी भी भाषा का जब अध्ययन करवाया जाता है तो किसी भी भाषा के शिक्षण के उद्देश्यों को दो प्रकार से आप समझ सकते हैं। प्यारे साथियों, एक उद्देश्य तो होता है आपका सामान्य उद्देश्य, कौन सा? सामान्य, और एक होते हैं आपके विशिष्ट उद्देश्य। दोनों में क्या फर्क है? कक्षा कक्ष में कई बार पूछ लिया जाता है, ज्यादातर परीक्षाओं में क्या पूछता है आपका? सामान्य उद्देश्य पूछा जाता है। जैसे गद्य शिक्षण का सामान्य उद्देश्य बताइए, जैसे पद्य शिक्षण का सामान्य उद्देश्य बताइए। तो कुछ उद्देश्य तो क्या है जिसको हम क्या नाम दिए हैं, सामान्य उद्देश्य नाम दिए, और कुछ उद्देश्य हैं जिनको हम किस रूप में पढ़ते हैं, विशिष्ट उद्देश्य होते हैं। कैसे कैसे हम सामान्य उद्देश्यों को समझें, क्या आता है सामान्य उद्देश्य में कि मान लो आप कोई भाषा पढ़ रहे हो तो उसके सामान्य रूप से आपके क्या उद्देश्य है। मन मस्तिष्क में कक्षा कक्ष में जाने से पहले एक अध्यापक के दिमाग में भाषा शिक्षण से पहले क्या अंतिम लक्ष्य होते होंगे, क्या उपलब्धियां वो मान के चलता है कि आज मुझे उपलब्धियां ओवरऑल किसी भी भाषा के अध्ययन में मिलेगी। याद रखिएगा दोस्तों, सामान्य उद्देश्य का मतलब होता है वास्तव में विषय संबंधी उद्देश्य।
कोई भी विषय आप पढ़ा रहे हैं, उस विषय संबंधी जो भी आपके उद्देश्य होते हैं ना, वो वास्तव में क्या होते हैं, आपके सामान्य उद्देश्य होते हैं। किसी भी विषय को पढ़ाने से पहले आप जो जो उसे अनुमान लगा के चलते हैं, वो सारे के सारे अनुमान क्या हैं, विषय संबंधी अनुमान आपके सामान्य उद्देश्य कहलाते हैं। अब आप भाषा शिक्षण करवा रहे हो किसी बच्चे को, भाषा सिखा रहे हो, इसका मतलब भाषा के चार अवयव पढ़ा रहे हो आप, चार कारक पढ़ा रहे हो, चार पैर पढ़ा रहे हो, चार कौशल पढ़ा रहे हो। तो इसका मतलब है कि किसी भी भाषा का शिक्षण यदि आप करवा रहे हैं तो उसका एक जो जनरली उद्देश्य आपके दिमाग में होता है, ये होता है उस बालक को चारों कौशलों में दक्षता प्रदान करना, यानी भाषा के चारों कौशलों चारों कौशलों का विकास। चारों कौशलों से मेरा मतलब है यानी उसके बालक में श्रवण की योग्यता उत्पन्न हो जाए, बालक में भाषण यानी वदन की उपयोगिता, बोलने की योग्यता का विकास हो जाए, उसको शुद्ध उच्चारण अर्थ ग्रहण के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास हो जाए और लिख करके अभिव्यक्त करने की योग्यता का विकास हो जाए। एक पर्पज जब मान लो मैं आपको संस्कृत का शिक्षण करवा रहा हूँ ना, तो मेरे दिमाग में लेके चलूँगा मैं कि जब मैं संस्कृत शिक्षण करवा रहा हूँ, इसका मतलब मेरा ये मुख्य उद्देश्य है, सामान्य उद्देश्य है कि मैं श्रवण, भाषण और पठन लेखन कौशल की अभिव्यक्ता का, चारों कौशलों की योग्यता का मैं विकास कर सकूँ। प्यारे साथियों, भाषा के प्रति उचित दृष्टिकोण का विकास करना भी मेरा एक विशेष सामान्य उद्देश्य होगा कि आपका संस्कृत पढ़ा रहा हूँ तो संस्कृत के प्रति एक आपका सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित होना चाहिए। उचित दृष्टिकोण या यूँ कह लीजिए कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण। किसी भाषा को आप बिना देखे समझे पढ़े उसके प्रति कई बार पूर्वाग्रह बना लेते हैं। तो मैं चाहता हूं कि जो भाषा मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं उस भाषा के प्रति आपका एक वैज्ञानिक, एक सकारात्मक, एक उचित दृष्टिकोण होना चाहिए और उस भाषा को पढ़ने के प्रति आपके मन में जागरूकता भी होनी चाहिए। उस भाषा में प्रयुक्त होने वाली जितने भी बातें हैं उन सारी बातों को आप ग्रहण कर सकें और उनको वापस क्या कर सके, अभिव्यक्त कर सके, ऐसा एक उद्देश्य लेकर के मैं चलूँगा। ये सब क्या है, सामान्य उद्देश्य है। तो भाषा को सीखने के सामान्य उद्देश्य क्या है, भाषा को आ जाना, भाषा को सिखा देना, भाषा का ज्ञान हो जाना। अब इसको मैं चाहूँ तो और बढ़ा सकता हूँ कि वर्ण का ज्ञान, अक्षर का ज्ञान, ध्वनि का ज्ञान, शब्द का ज्ञान, वाक्य का ज्ञान करवा लेना, है ना, भाव भंगिमा के आधार पर वाचन का जो है ज्ञान करवा देना और सुन करके अर्थ ग्रहण की योग्यता का विकास कर देना। पर ये सारी बातें वास्तव में किसमें आ जाती है, चार कौशलों में तो आती है ना। तो श्रवण, भाषण, पठन, लेखन का विकास करना, भाषा के प्रति उचित दृष्टिकोण करना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण करना, ग्रहण करना और अभिव्यक्ति करने की दक्षता का विकास करना ही किसी भी भाषा का सामान्य उद्देश्य हो जाता है। दूसरा क्या लिखा मैंने आपके सामने, विशिष्ट उद्देश्य लिखा है। तो ये विशिष्ट उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों विशिष्ट उद्देश्य वो होता है जो वास्तव में स्तर के अनुसार निर्धारित किए जाते हैं। विषय वस्तु संबंधी या विशेष पाठ्य वस्तु संबंधी उद्देश्य तो सामान्य उद्देश्य होते हैं, लेकिन जब कोई स्तर के अनुसार उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं, यानी प्राथमिक, पूर्व प्राथमिक, है ना, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक, इस प्रकार से जब कोई लक्ष्य निर्धारित किया जाए किसके अनुसार? स्तर के अनुसार, है ना। तो प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक या उच्च स्तर जिसको आप बोलते हो उच्च माध्यमिक, ऐसे स्तरानुसार जब कोई लक्ष्य निर्धारित किया जाए, कोई उद्देश्य निर्धारित किया जाता है, तो स्तरानुसार निर्धारित किए जाने वाले उद्देश्य वास्तव में आपके बताइए कौन से उद्देश्य कहलाते हैं? ये विशेष उद्देश्य कहलाते हैं। बोला स्तर किसका देखा जाता है? तो दो चीजों का स्तर देखा जाता है। एक तो जो पाठ आप पढ़ाने वाले हो, यानी जो आपकी पाठ्य वस्तु है उसका स्तर देखा जाता है। भाई जो जो जिस स्तर की पाठ्य वस्तु है उसका उस हिसाब से आप देख रहे हैं कि यार ये कठिन पाठ्य वस्तु इसका यह उद्देश्य यहाँ तक चला गया उस हिसाब से। और दूसरा कक्षा का भी तो स्तर देखते हैं ना, यानी आप देख रहे हैं कि पूर्व प्राथमिक कक्षा तीसरी दूसरी क्लास का बालक है, उसके हिसाब से आपके उद्देश्य अलग होंगे। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए आप गद्य पाठ पढ़ा रहे हैं, गद्य का एक सामान्य उद्देश्य क्या होगा? ग्रहण करना और अभिव्यक्ति करना, है ना, शब्द भंडार में वृद्धि करना और शुद्ध उच्चारण की योग्यता का विकास करना। ये तो सामान्य जनरल उद्देश्य हो गया, चाहे गद्य आप हिंदी का पढ़ें चाहे संस्कृत का पढ़ें, है ना। लेकिन विशेष उद्देश्य क्या हो जाएगा? अब विशेष उद्देश्य को ध्यान में रखने के लिए आपको ये देखना पड़ेगा साथियों कि आप कौन सी क्लास के बच्चे को पढ़ा रहे हो। अब आप चले गए साहब तीसरी क्लास के बच्चे को गद्य पढ़ाने, सामान्य उद्देश्य तो वही है, तीसरी क्लास का भी हो चाहे पांचवी का हो चाहे दसवीं का, तो चलते रहेंगे हमेशा। इन चीज़ों को ध्यान में रखना ही पड़ेगा कि बालक को अच्छा पढ़ना आना चाहिए, ग्रहण करना आना चाहिए, व्यक्त करना आना चाहिए। लेकिन जब आप तीसरी क्लास के बच्चे को मान लीजिए गद्य पाठ पढ़ा रहे हो और वहां मैं आपसे विशेष उद्देश्य पूछ लूं, फिर आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि तीसरी क्लास के लिए बच्चे को गद्य पढ़ाने का मेन टारगेट क्या है। तो आप कक्षा के हिसाब से आप कहेंगे कि यहाँ बालक शुद्ध उच्चारण करना सीख जाए, पढ़ना सीख जाए, थोड़ा जो है आरोह अवरोह का ध्यान रख ले, काम हो गया। लेकिन वही बात यदि आप उच्च प्राथमिक लेवल पर आप बात करें तब फिर आप बालकों से क्या करेंगे, अपेक्षाएं बढ़ जाएंगी आपकी। अब आप गति, यति, भाव, इन सभी के साथ में आरोह अवरोह भाव भंगिमाओं के आधार पर बालक क्या करे, पढ़े। फिर आप माध्यमिक उच्च स्तर पर जाएंगे, माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्तर पर, फिर आप करेंगे कि बालक अपनी स्वशैली में पढ़ने का कौशल अर्जित करे, उसकी एक अपनी क्रिएटिविटी होनी चाहिए, पढ़ने में उसका एक अलग तरीका झलकना चाहिए, है ना, समीक्षा होनी चाहिए, चिंतन मनन तर्क आदि सब साथ चलने चाहिए उसके। अब वो आपसे विश्लेषणात्मक प्रश्न भी कर सकता है, विश्लेषणात्मक भी आपसे बात कर सकता है। तो कक्षा के स्तर के अनुसार, विषय वस्तु के स्तर के अनुसार गद्य शिक्षण के कुछ विशेष उद्देश्य आपके बदलते जाएंगे, इस लेवल पर अलग हो जाएंगे, इस पर अलग हो जाएंगे, इस पर अलग हो जाएंगे, इस पर अलग हो जाएंगे। तो दोस्तों कक्षा और विषय वस्तु के स्तर के अनुसार जो विशेष उद्देश्य निर्धारित करते हैं ना, वो तो कहलाते हैं आपके विशिष्ट उद्देश्य। और सामान्य विषय वस्तु को ध्यान में रखकर के जो आप निर्धारित करते हैं वो कहलाते हैं आपके सामान्य उद्देश्य। बात समझ में आ रही है मेरी? तो किसी भी पद्य का, जैसे मैं आपसे बोलूं कि जनरली बताइए क्या उद्देश्य आपका, देखिए रसास्वादन करना, लेकिन पद्य शिक्षण का सबसे पहले उद्देश्य प्राथमिक लेवल पर पूछे तो आपका जवाब अलग हो जाएगा। फिर आप देखेंगे यार इस स्टैंडर्ड के बच्चे के हिसाब से तो विशेष उद्देश्य ये होना चाहिए, उच्च माध्यमिक है तो भाई ये होना चाहिए, माध्यमिक है तो भाई ये होना चाहिए। अब मैं आपको लिए चलता हूं कि भाषा शिक्षण के संदर्भ में हमारे लिए कौन कौन से अलग अलग हिसाब से उद्देश्य हो सकते हैं, जिनको मैं दोनों रूपों में कह सकता हूं। आप चाहें तो उनको भाषा शिक्षण के उद्देश्य भी कह सकते हैं, आप चाहें तो उनको भा-, संस्कृत भाषा शिक्षण के उद्देश्य भी कह सकते हैं। बात करते हैं हम संस्कृत के संदर्भ में। फिर मैं दोहरा रहा हूं कि संस्कृत भाषा को या भाषा शिक्षण को, कोई सा भी शिक्षण हो, बात एक ही है। दो बातें लेकर चल रहे थे हम कि सामान्य शिक्षण के उद्देश्य तो क्या है, भाषा में दक्षता प्राप्त करना, चारों कौशलों का विकास हो जाए, यही भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य होता है। और विशिष्ट उद्देश्य कक्षा के स्तर के अनुसार, बालक की उम्र के अनुसार, पाठ्य वस्तु के स्तर के अनुसार अलग अलग होता जाता है। अब हम बात करते हैं वापस एक बार कि संस्कृत भाषा शिक्षण में या भाषा शिक्षण के कौन-कौन से विशिष्ट उद्देश्य हैं। भाषा शिक्षण, अब मेरी भाषा मान लीजिए संस्कृत है ना, तो मैं संस्कृत के संबंध में बात कर लूंगा। तो भाषा शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्य क्या हो सकते हैं? सामान्य तो नॉर्मल मैंने आपको पहले ही कह दिया कि भाषा में दक्षता प्राप्त करना बस खत्म, लेकिन विशिष्ट जो उद्देश्य है उनको कई सारी कैटेगरियों में बांटा जाता है। कैसे कैसे बांटेंगे? सबसे पहला आपका उद्देश्य आता है विशिष्ट में, जिसका नाम है ज्ञानात्मक उद्देश्य। कौन सा उद्देश्य है? ज्ञानात्मक। ज्ञानात्मक का मतलब होता है दोस्तों ज्ञान करना, भाषा का ज्ञान हो जाना ज्ञानात्मक उद्देश्य की पूर्ति करता है। ज्ञान से मेरा मतलब है किसी भी शब्द भाषा की यदि ध्वनि तत्व का आप ज्ञान दे देते हैं, जिसको हम भाषा तत्व बोलते हैं सीधी भाषा में, कि उस भाषा में पाए जाने वाले विभिन्न व्याकरण तत्वों को हम क्या बोल देते हैं, भाषा तत्व बोल देते हैं। उन भाषा तत्वों का क्या कर देना, बच्चे के लिए ज्ञान प्रदान कर देना। भाषा तत्व से मेरा मतलब है कि उसमें ध्वनि इनका ज्ञान देना, शब्द इनका ज्ञान देना, उच्चारण इनका ज्ञान देना, इसके साथ साथ में पाए जाने वाले जैसे वाक्य इसका ज्ञान देना, निबंध भाषा में है उसका ज्ञान देना, उसी प्रकार से गद्य पद्य जितनी भी भाषा तत्व हैं, भाषा की विधा है, गद्य पद्य नाटक आदि का क्या देना, बच्चे को ज्ञान प्रदान करना। इन सभी का ज्ञान प्रदान करना कौन सा तत्व है? ज्ञानात्मक तत्व, ज्ञानात्मक उद्देश्य है। तो किसी भी भाषा के विभिन्न प्रकार के तत्व, विभिन्न प्रकार की विधाओं का ज्ञान प्रदान करना ज्ञानात्मक उद्देश्य की पूर्ति को पूर्ण करता है। इसके बाद में दूसरा जो आपका उद्देश्य आता है वो आता है कौशलात्मक उद्देश्य। अब आप संस्कृत के संदर्भ में भी समझते जाएं और अन्य भाषा के संबंध में भी आप समझ सकते हैं। कौशलात्मक उद्देश्य में क्या आता है, तो नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें कौशल अर्जन के विकास को महत्व दिया जाता है। कौशलों के अर्जन को उद्देश्य निर्धारित करके ध्यान में रख के शिक्षण कार्य करवाया जाता है। प्यारे साथियों, आपने पढ़े हैं भाषा के कितने कौशल हैं? चार जो भाषा कौशल हैं, श्रवण, भाषण, पठन और लेखन। इन चार भाषा कौशलों का अर्जन करना ही भाषा शिक्षण के विशिष्ट उद्देश्य में कौशलात्मक उद्देश्य को परिभाषित करता है। यानी कौशलात्मक उद्देश्य से मेरा मतलब हो गया कि भाषा के जो चार कौशल हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये चार कौशलों की प्राप्ति हो जाना ही भाषा शिक्षण में विशिष्ट उद्देश्य में कौशलात्मक उद्देश्य को पूर्ण करता है। तो मैं भाषा के विभिन्न विधाओं का ज्ञान कर लूँ कि भाषा में अक्षर होते हैं, वर्ण होते हैं, शब्द होते हैं, वाक्य होते हैं, नाटक, निबंध, कहानी आदि होते हैं, ये तो ज्ञान हो गया भाषा का ज्ञानात्मक पक्ष। चारों कौशलों का विकास करना कौशलात्मक पक्ष है। तीसरा जो है वो है आपका रसात्मक एवं रसात्मक एवं समीक्षात्मक उद्देश्य। रसात्मक एवं समीक्षात्मक उद्देश्य। अब देखिए अलग से होता है ये जो पद्य शिक्षण जब होता है ना, कविता शिक्षण जब उसमें काम आता है, इसलिए कुछ लोग इसको मानते ही नहीं, अंतर्गति मान लेते हैं। इसका मतलब यह है कि शिक्षण का जो रसास्वादन लेना, यानी कोई भी काव्य विधा है आदि है, उनका क्या करना, रसास्वादन करना, रस का आस्वादन करना। और दूसरा जो शब्द लिखा है समीक्षा का मतलब है समालोचना शक्ति का विकास करना। यदि मान लीजिए आप कोई पद्य शिक्षण करते हैं तो वहाँ पर समालोचनात्मक समीक्षात्मक जो आपकी योग्यता है उसका विकास करना, और साथ में रसात्मक का मतलब रसास्वादन भी करना। अब इसको मैं तीसरा नंबर ना दे करके एक तरह से अलग से ही बिंदु दे देता हूँ, पृथक से आप इसको बिंदु समझ लीजिएगा। वो इसलिए क्योंकि एक बार प्रश्न आया था कि संस्कृतशिक्षण के कुल कितने मुख्य उद्देश्य हैं, तो वह चार उत्तर माना गया था, इसलिए मैं चार पे चलता हूँ। तीसरा जो यहाँ दिया है उसमें लिखा है आपका सृजनात्मक उद्देश्य। क्या लिखा है? सृजनात्मक उद्देश्य। सृजनात्मक उद्देश्य से मेरा मतलब है कि शिक्षण कार्य में बालकों को नवीन सृजना करने का, कोई भी नवीन रचना करने के प्रति उनको प्रेरित करना। नवीन रचना करने में क्या करना, बच्चों को प्रेरित करना, है ना। और कोई भी मान लीजिए बच्चे नवीन रचना कर रहे हैं तो उसके लिए बच्चों को क्या करना, प्रेरित करना, और साथ ही सृजनात्मकता में मौलिकता का समावेश करना। जब भी कोई रचना लिखी जाती है तो उसमें क्या होनी चाहिए, मौलिकता भी होनी चाहिए, है ना। तो नवीन रचना के लिए बच्चों को प्रेरित करना, सृजन करने के लिए, साहित्य सृजन के लिए प्रेरित करना, और उसमें भी मौलिकता, ऐसा नहीं कि दूर दूर टिप्पा टिप्पी कर ली, टिप्पणी करके काम चला लिया। अपना खुद का सृजनात्मकता होनी, खुद की क्रिएटिविटी होनी चाहिए, अपनी खुद की मौलिकता होनी चाहिए। बच्चों को साहित्य सृजन के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए, या यूँ लिखें साहित्य में नवीन रचना के लिए प्रेरित करें, या यूँ कह सकते हैं कि साहित्य सर्जन के लिए क्या करें, बच्चों को प्रेरित किया जाना चाहिए। कुल मिलाकर के सर्जन करना है, नया साहित्य का निर्माण करना है, नवीन रचना लिखने, इसके लिए बच्चों को प्रेरित किया जाना है, सृजनात्मक उद्देश्य कहलाता है। चौथा है दोस्तों आपका अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य। अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य, इसका मतलब होता है कि छात्रों में उपयुक्त दृष्टिकोण का विकास करना, है ना, और साथ में अभिवृत्तियों का विकास करना। छात्रों में उपयुक्त दृष्टिकोण और अभिवृत्ति का विकास करना, यानी बच्चों को ऐसे पूर्वाग्रह बनाया जाए कि उसके साहित्य सृजन में रुचि रहे, साहित्य पढ़ने में या भाषा पढ़ने में उसकी क्या हो, रुचि बनी रहे। साथ ही यह भी होता है कि सामान्य साहित्य के प्रति बच्चे की क्या हो, रुचि हो, क्या हो, बच्चे की उसमें रुचि हो, और सद्वृत्तियों का विकास भी हो, अच्छी आदतें उसमें डलें, अच्छे पूर्वाग्रह रहे। कई बार क्या होता है, आदमी पढ़ता नहीं, उससे पहले sanskrit के लिए किसी को कहूँ ना आप sanskrit पढ़े हैं, sanskrit में क्या है, बोले कुछ नहीं, बकवास है वो तो। अब आपने किसी भाषा को पढ़ा ही नहीं, किसी भाषा को जाना ही नहीं, और उससे पहले आप कह रहे हैं, तो उसके प्रति यदि पूर्वाग्रह बने, एप्टीट्यूड यदि आपका बनता है तो कैसा बने, अच्छा बने। तो एक बालक में उपयुक्त दृष्टिकोण, अभिवृत्ति का विकास हो, साहित्य के प्रति उसकी रुचि हो, सदवृत्तियों का विकास करना ही उसका अभिवृत्त्यात्मक उद्देश्य है। तो भाषा शिक्षण का सामान्य उद्देश्य तो मैंने आपको क्या बोला कि किसी भी भाषा में दक्षता प्राप्त करना उसका सामान्य उद्देश्य होता है, उसके ध्वनि का, उसमें नॉर्मल जो जो भी विषय वस्तु संबंधी बातें हैं ना, वो सारा तो आपका कहलाता है सामान्य। विशेष उद्देश्य में ज्ञानात्मक में भाषा तत्वों का ज्ञान, ध्वनि शब्द उच्चारण, वाक्य निबंध, गद्य पद्य, नाटक आदि का ज्ञान, कौशलात्मक में चार उद्देश्यों का ज्ञान आ जाता है। रसात्मक और समीक्षात्मक को मैंने नंबर नहीं दिया क्योंकि वो विशेष साहित्य से संबंध रखने वाला होता है ना, इसलिए। गद्य पद्य या कविता शिक्षण संबंध रखता है, जिसमें रसात्मक का मतलब रसास्वादन, सौंदर्यानुभूति, भवानुभूति प्राप्त करना और समीक्षात्मक का मतलब होता है समालोचना, उसके पक्ष विपक्ष के बारे में विस्तार से चर्चा करना। सृजनात्मकता मतलब है नवीन साहित्य की सृजना करने में बच्चों को प्रेरित करना चाहिए, जिसमें खुद की मौलिकता हो, अपना खुद का विवेक से लिखा होना चाहिए। और अभिवृत्त्यात्मक का मतलब है छात्रों में उपयुक्त दृष्टिकोण का विकास होना चाहिए, उसमें अभिवृत्ति का विकास हो, साहित्य के प्रति रुचि रहे और उसमें सद्वृत्ति का विकास हो। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, एक नए अंदाज में, एक नए विषय वस्तु के साथ, एक नए तरीके के साथ। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। आज की क्लास आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत लाभदायक रहेगी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, वास्तविक आपका अनुभव कैसा रहा, ये कमेंट्स बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे। आपके कमेंट्स को पढ़ करके मैं जवाब दूंगा और भी हम बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे। आपके कमेंट्स से मुझे जो ऊर्जा मिलती है, यकीन मानिएगा आने वाली क्लासें और भी जोरदार होंगी, आपके लिए जो वास्तव में फायदेमंद रहेंगी। REET और CTET या कोई भी सीट परीक्षा होगी उसमें हम बहुत अच्छे प्राप्त करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम।